हेलो एवरीवन, मैं सीमा, SeemasStop से। आज मैं GaramMasalaPowder घर में बनाने जा रही हूँ, तो आपको भी मैं आपके साथ भी इसको शेयर करना चाहती हूँ। देखिए, एक सारे गरम मसाले मैं बाज़ार से ख़रीद के लाई हूँ और इनका वज़न मैं लिख दे रही हूँ। आपको अगर कम मात्रा में बनाने हैं तो इसी हिसाब से कम, आधा या आधे से भी कम लीजिए। मैं ज़्यादा बनाती हूँ क्योंकि मेरा एक साल के लिए बन जाता है और बच्चों को भी मैं अपने जो बाहर रहते हैं उनको भेजती हूँ, इसलिए मैं एक बार में ही ज़्यादा बनाती हूँ। मैंने देखिए सा, सारे गरम मसाले ले लिए हैं, इनको अलग-अलग बर्तनों में करके तेज़ धूप में तीन चार घंटे के लिए सुखा दिया, जिससे इनकी नमी निकल जाए और बढ़िया महीन पाउडर बनके तैयार हो। Jaifal, Javitri, लौंग, इलायची, काली मिर्च, सौंठ, जीरा, पोस्ता दाना, दालचीनी, लगभग मैंने सभी इम्पोर्टेंट मसाले ले लिए हैं। सौंठ और जायफल को धूप में सुखाने के बाद मैं कुटने में थोड़ा सा तोड़ लूँगी, जिससे मिक्सी में पीसने में आसानी रहे। अब चलिए शुरू करते हैं। गैस ऑन की, कढ़ाई में जो धनिया है 200 ग्राम, उसको मैं धीमी आंच पर सेक लूँगी। जब इसमें से सुगंध उठने लगेगी तब गैस को ऑफ़ करूँगी। बढ़िया खुशबू आने लगती है और थोड़ा सा रंग भी बदल जाता है और गैस को बंद करके इसको ठंडा कर लूँगी। ये जो एक टिप है इसका हमेशा ध्यान रखिएगा, धनिया को हमेशा रोस्ट कर लीजिएगा, उससे गरम मसाले का स्वाद बहुत बढ़िया हो जाता है। अब धनिया को ठंडा कर लिया, अब इसमें सारे गरम मसाले मिक्स करेंगे। ये Javitri, ये आप पहले देख रहे थे गरम मसालों को, मैंने खड़े गरम मसालों को धूप में सुखा लिया था। अब वही गरम मसाले में एक एक करके सब इसमें मिलाती जाऊंगी। Hari ilayachi, घर में तैयार चीज़ की शुद्धता का तो हमें ज्ञान होता ही है, इस, इनका स्वाद भी बहुत बढ़िया आता है क्योंकि इसमें किसी तरह की मिलावट का डर नहीं रहता है। खड़ी इलायची, ये Badi ilaychi ले ली है। ये सारे गरम मसाले जो भी धूप में सिखा सुखाए हैं सब एक एक करके इसमें मैं डालती जाऊंगी और मिक्स करूंगी। लौंग है। ये जो GaramMasalaPowder बनेगा, बनके तैयार होगा, वो स्वाद और सुगंध से भरपूर होगा। और जब <clears throat> ये देखिए शाहजीरा मैं डाल रही हूँ, और ये vej और nonvej दोनों खानों का स्वाद बढ़ा देगा। vej खाने में तो आप इस चुटकी भर ही इस्तेमाल करेंगे, उसी से इसकी खुशबू और स्वाद बढ़ जाएगा। और nonvej खाने में तो आप इसको इस्तेमाल करिए और इसका आप रिज़ल्ट आप खुद देखेंगे कि कितना बढ़िया आएगा। ये 200 ग्राम जीरा है। गरम मसाले के अपने औषधीय गुण भी होते हैं। ये तेज़ पत्ता है 50 ग्राम। पनीर की किसी भी डिश में आप इसको यूज़ करिए, पनीर लबाबदार, पनीर लज्जतदार, कढ़ाई पनीर, पनीर मसाला, सभी का स्वाद ये बहुत अच्छे से बढ़ा देंगे। अक्सर अगर हम खड़ा गरम मसाला डालते हैं तो आप देखिए अक्सर बच्चे पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि उनके दांतों में, मुंह में खड़ी इलायची, खड़ी लौंग आने लगती है। इसलिए अगर आप पाउडर यूज़ करिए तो उसका स्वाद भी आएगा और बच्चे भी पसंद करेंगे। ये मैंने अभी पोस्ता दाना भी इसमें मिला दिया है। पोस्ता यानी पॉपी सीड। ये जो Jaifal हैं 10, इनको तोड़ दिया। ये Sonth है, इसको भी ये धूप में सूखने के बाद एक ही बार तोड़ने पे बहुत आसानी से टूट जाती है। अब इसको हम ये मिक्सी में पीसने के लिए तैयार हो गया। दालचीनी मिला दिया। चलिए अब पाउडर बनाते हैं। मिक्सी का ग्राइंडर कप ले लेते हैं और उसमें ये जितना एक बार में आ जाएगा उतना डाल डाल के इसको हम पूरा पीस लेंगे। और आटा छानने की छन्नी तो आपके पास ज़रूर होगी, आटा छानने वाली छन्नी से ही इसको छानिएगा, मैदा छानने वाली छन्नी से मत छानिएगा। आटा छानने वाली छन्नी से ये जो हम ड्राई पीसते जाएंगे। ये देखिए ये इतनी आसानी से इसलिए पिस रहा है क्योंकि हमने इसको धूप में अच्छे से सुखा लिया था। अब मैं पूरा प्रोसेस आपको इसलिए इसलिए दिखा रही हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और आप आसानी से इसको पीस के तैयार करें।
घर के बने मसाले जो होते हैं उनकी कितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। अब इसको आटा छानने वाली छन्नी ये है, इससे छान लेंगे। और जितनी बार भी हम ग्राइंड करते जाएंगे इसी छन्नी से ही छानते जाएंगे, जिससे बिल्कुल एक जैसा मस, GaramMasalaPowder तैयार होगा। और ये देखिए जो ये मोटा हिस्सा छन्नी का बचेगा ये हम एक तरफ इकट्ठा करते जाएंगे, इसको दोबारा फिर पीसेंगे, फिर छानेंगे, फिर पीसेंगे, फिर छानेंगे। ऐसे करते करते ये सारा पिस जाएगा। देखिए अभी तो हम एक बार में इसको पहले इकट्ठा कर लेंगे सारा पीसने के और छानने के बाद। अब यह इतना देखिए ये निकला है। अब इसको फिर से ग्राइंडर में जार में डाल के फिर से पीसेंगे और फिर से छानेंगे। अब ग्राइंडर से पी, में पीस के छानने के बाद अब फिर से इतना निकला। अब हम मिक्सी का छोटा कप लेंगे, अब उसमें पीसेंगे। मिक्सी का छोटा कप ज़्यादा पावरफुल होता है और, और आसानी से पीस देता है। अब इसमें डाल डाल के फिर पीसते जाएंगे और छानते जाएंगे। अब आप देखिए पीसते छानने के बाद अब हमारे पास सिर्फ इतना हिस्सा जो बचा है जिसे हम वेस्ट कह सकते हैं। ये एक किलो से ऊपर पाव आ, सारा गरम मसाला था वज़न में, और उसमें हमको सिर्फ इतना हिस्सा बचा है जो लास्ट में अब पिसने लायक नहीं रह गया है। ये देखिए आप, अब इसको हम एक तरफ रख देंगे और जो GaramMasalaPowder है इसको हम एक सार कर लेंगे, क्योंकि जब हम इसको पीस के छान रहे थे तो कहीं पे Sonth ज़्यादा हो जा रही थी, कहीं पे जीरा पाउडर ज़्यादा पिस के छन रहा था, कहीं पे काली मिर्च पिस रही थी, तो अलग-अलग वो हो गया है। जब हम इसको मिला के एक सार कर लेंगे। ये देखिए, मैं हमेशा एक बार में इतना ही गरम मसाला तैयार करती हूँ और पूरे साल भर से ज़्यादा मेरा चलता है, जबकि इसमें से मैं अपने बच्चों को भी भेजती हूँ जो बाहर रहते हैं मेरे बच्चे।
इसको एयर टाइट डिब्बे में करके रख देंगे और थोड़ा थोड़ा निकाल के किचन में रखेंगे। एयर टाइट डिब्बे में रहने से इसकी स्वाद, इसकी सुगंध बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। अब देखिए जो ये ये वेस्ट बचा था इसको भी मैं फेंकती नहीं हूँ। सूती कपड़े जो होते हैं, साफ़ सूती कपड़े में देखिए इसको डाल के इसमें एक एक कैम्फर की गोली रख दीजिए, कपूर की गोली रख दीजिए और इसकी छोटी छोटी पोटली बना के किचन कैबिनेट्स में रख दीजिए। चींटी, कॉकरोच, छिपकली इस कभी भी नहीं आएंगे क्योंकि इसका, इसकी खुश, इसकी सुगंध इतनी तेज़ होती है, इतनी तीखी होती है कि ये कीड़े किचन में नहीं आते हैं। तो इसे कहते हैं आम के आम, गुठलियों के दाम। जब हमने इतना महंगा गरम मसाला ख़रीदा है तो उसको हम क्यों वेस्ट करें। कोई भी चीज़, जो भी हिस्सा उसका बचा है उसको भी हम वेस्ट नहीं करेंगे और उसके गुणों का फ़ायदा उठाएंगे। तो मुझे उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा और आपको अगर मेरा ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। Thank you very much. Thank you for watching.